नमस्कार साथियों, zumaxaa channel में आपका स्वागत है। आज अपन साइक्लोन पर चर्चा करेंगे। साइक्लोन क्या होते हैं, साइक्लोन का नामकरण कैसे किया जाता है, कौन सी संस्था साइक्लोन का नाम देती है, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जो हाल ही में भारत में साइक्लोन आ रहा है उसकी जो जानकारी किसने दी है, कोई भी साइक्लोन जब आता है तो उसकी जानकारी भारत में किस संस्था के द्वारा दी जाती है, ये सारी जानकारी आपको दी जाएगी। वर्ल्ड में साइक्लोन के अलग अलग नाम है, कौन से नाम है, कौन से क्षेत्र में क्या नाम दिया जाता है, तो आप आखिरी तक जरूर बने रहिएगा, आपको सारी जानकारी दी जाएगी। तो देखिए, जैसा मैंने आपको बताया, Cyclone Sitrang जो है, जिसके कारण साइक्लोन आजकल चर्चा में है, एक साइक्लोन है सीतरंग टू स्कर्ट उड़ीसा। इसकी जानकारी किसने दी, भारत में किसने इसकी जानकारी दी, तो इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बताया है कि जो साइक्लोनिक स्टॉर्म है सीतरंग आने वाला है और most likely to skirt the Orissa coast and head towards the West Bengal Bangladesh coast around October 25। तो आपको मालूम होगा कि जो साइक्लोन होते हैं, आपको मालूम होगा जब लो प्रेशर एरिया बनता है, मान लीजिए इनके सेंट्रल में लो प्रेशर एरिया है, तो यहाँ क्या होती है, हवाएं जो है आपको मालूम होगा हवा हाई टू लो चलती है, और जब भी हवा हाई टू लो चलती है तो वो लो की तरफ बढ़ने की कोशिश करती है। तो जब भी आपके कोस्ट में कहीं पे लो प्रेशर क्रिएट होता है तो सारी हवाएं उसकी तरफ खिंचती हैं, और उसके तरफ खींचने के बाद क्या होता है, एक तरीके से साइक्लोन का क्या होता है, डेवलपमेंट होता है। मैंने आपको संक्षेप में बताया है साइक्लोन क्या होता है, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब देखिए क्या ब-, बताया गया, तो देखिए क्या होता है, जब साइक्लोन आने वाला होता है, हवाएं चलने वाली होती है, चक्रवात क्रिएट होने वाला होता है, तो उससे क्या होता है, बहुत सारी हानि होने की संभावना रहती है। इसलिए क्या की जाती है, वार्निंग इशू की जाती है। जैसे वेनसडे को डिपार्टमेंट ने ये वार्निंग इशू की कि जो फिशरमैन है उनसे ये बोला कि अब आप जो है मछली पकड़ने के लिए नहीं जाएंगे क्योंकि साइक्लोन आ सकता है, जिससे क्या हो सकता है, नुकसान हो सकता है। इसी तरीके से जो लोग तट पे थे, जो तट पे जा चुके थे, शिप से जा चुके थे, तो उनको वापस बुलाया गया है, वो वापस आ जाए, नहीं तो क्या है, हानि हो सकती है। तो इस तरीके की वार्निंग इशू की गई है। और आप देखेंगे कि जो यदि ये साइक्लोन जो है अपना सीतरंग ये बन जाता है, ये आ जाता है, डेवलप हो जाता है, तो ये साइ-, सीतरंग विल बी 2022 का जो होगा सेकंड स्टॉर्म होगा। पहला तो पहला कौन सा था, तो first to develop in October, जिसका नाम था साइक्लोन तितली, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं साइक्लोन क्या होता है। तो देखिए, जैसा मैंने आपको बताया, लो प्रेशर क्रिएट होता है, और लो प्रेशर आपको मालूम है हवा हमेशा हाई टू लो चलती है। तो क्या होता है, cyclones are rapid inward air circulation around a low pressure area. जैसा कि मैंने आपको बताया क्या होगा, यहाँ हाई से लो की तरफ क्या चलेंगी, हवाएं चलेंगी, और इस तरह, इस तरह, इस तरीके से साइक्लोन का निर्माण होगा, जो कि आप यहाँ भी देख सकते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, साइक्लोन का क्या होता है, हवा का डायरेक्शन होता है। जो नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में है ना, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हवाएं सर्कुलेट होती है, जबकि साउथर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हवाएं क्या होती है, सर्कुलेट होती है। कई बार पूछा जा चुका है। और साइक्लोन क्या होते हैं, जब भी आते हैं तो violent storms and bad weather को क्रिएट करते हैं, जैसा कि आपको मालूम होगा इनसे हानि होने की संभावनाएं रहती है। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं साइक्लोन कितने तरीके के होते हैं, तो दो तरीके के साइक्लोन होते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन और extra tropical cyclone. Tropical cyclone कहाँ पे डेवलप होते हैं, तो जैसे आपको मालूम होगा ये अपना अर्थ है, अर्थ के यहाँ बीच में इक्वेटर है, इक्वेटर के यहाँ पे ऊपर होता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और नीचे होता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। तो इनके बीच में कहीं ना कहीं साइक्लोन जो डेवलप होता है उसको नाम दिया जाता है ट्रॉपिकल साइक्लोन, जो ट्रॉपिक वाले एरिया में डेवलप हो। अभी मैंने आपको संक्षेप में बताया। एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होते हैं, जो इस क्षेत्र के बाहर डेवलप होते हैं, जो अकर होते हैं टेम्परेट जोन्स में, हाई लैटिट्यूड रीजन्स में, तो उनको क्या कहा जाता है, पोलर रीजन्स में जो डेवलप होते हैं उनको कहा जाता है एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स। तो ज्यादा खतरनाक या ज्यादा हानि कौन करते हैं, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स करते हैं। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं कि इनको नाम कैसे दिया जाता है। जैसे आपने फॉर एग्जांपल अभी सुना कि सीतरंग है, या इस तरीके से ये नाम किस देश के द्वारा दिए जाते हैं, कौन सा देश इस साइक्लोन को नाम देता है, तो क्या इसकी प्रक्रिया है। तो देखिए क्या होता है कि भारत और ऐसे आठ देश हैं अपने आसपास के, बांग्लादेश, श्रीलंका आदि हो गए, तो उनसे क्या कुछ नाम ले लिए जाते हैं, उन नाम को लेकर रख लिया जाता है और अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जब भी साइक्लोन आता है तो उनमें से एक नाम उसको प्रोवाइड किया जाता है। मैंने आपको संक्षेप में बताया। और इसको करने वाली कौन संस्था है, तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल, मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रहते हुए सेवरल कंट्रीज क्या करती हैं, अपने नाम प्रोवाइड करती है और उनके आधार पर साइक्लोन के नाम रखे जाते हैं। यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। अब अपन बात करते हैं साइक्लोन के अलग-अलग नाम होते हैं। जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है उन्हीं को अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। जैसे चाइना सी में और पैसिफिक ओशियन में यदि ट्रॉपिकल साइक्लोन आता है तो उसको टाइफून कहा जाता है। फिर ऐसे ही West Indian islands in the Caribbean Sea और अटलांटिक ओशियन में यदि कोई ट्रॉपिकल साइक्लोन आता है तो उसे हरिकेन कहा जाता है। इसी तरीके से Guiana lands of West Africa और साउथर्न यूएसए में यदि कोई ट्रॉपिकल साइक्लोन आता है तो उसे टॉर्नेडोस कहा जाता है। इसी तरीके से ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में यदि ट्रॉपिकल साइक्लोन आता है तो उसे विली विली कहा जाता है और इंडियन ओशियन में यदि साइक्लोन आता है तो उसे ट्रॉपिकल साइक्लोन कहा जाता है। तो इस तरीके से आई होप आपको मैंने साइक्लोन समझाया होगा। साइक्लोन क्या होता है, बीच में लो प्रेशर बनता है और आसपास से क्या होता है, हाई प्रेशर से हवाएं आती है, इसको साइक्लोन कहा जाता है। एक तरीके से आप चक्रवात बन जाता है, चक्री प्रक्रिया, चक्री प्रक्रिया में हवाएं क्या है, घूमती रहती हैं। साइक्लोन का उल्टा कौन होता है, एंटी साइक्लोन होता है। एंटी साइक्लोन मतलब केंद्र में क्या बन जाएगा, हाई प्रेशर, और बाहर बन जाएगा लो प्रेशर, तो हवा केंद्र से बाहर की ओर जाएगी, और जबकि साइक्लोन में क्या होगा, बाहर से केंद्र की ओर आएगी। और आई होप आपको मैंने बताया नॉमेनक्लेचर कैसे किया जाता है, अभी आने वाले चक्रवात का नाम बताया, सारी जानकारी आपको दी गई है। आपको हमसे कांटेक्ट करना है तो ये हमारी डिटेल दी गई है। आपको यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.